जय हिंद, जय भारत दोस्तों। आज मैं एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने पसंदीदा और विश्वसनीय YouTube channel Sainik Welfare1 में, जो देता है आपको बहुत ही अच्छी और रोचक भरी जानकारियाँ जो होती है आपके लिए और आपके अपनों के लिए फ़ायदेमंद। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही अच्छी जानकारी है कि जिस पॉलिसी को CSD canteen के द्वारा कोरोना काल में या उससे आसपास इस CSD policy को या इस फैसिलिटीज़ को CSD canteen की तरफ से बंद कर दिया गया था, इसको अब वापस चालू कर दिया गया है और वो भी बहुत ही अच्छे सुधार के साथ। तो बढ़ते हैं न्यूज़ की तरफ कि खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, CSD policy में हुआ शानदार बदलाव, अब लिकर के साथ साथ Grocery भी मिलेगी एडवांस। तो आखिर में ये न्यूज़ क्या है, इसको कंप्लीट तरीके से जानते हैं। 2019 से पहले डिफेंस पर्सन CSD canteen से एडवांस में दो महीने की लिकर एक साथ खरीद पाते थे, परंतु CSD canteen में पॉलिसी में बदलाव करके इस सुविधा को बंद कर दिया गया था। वर्ष 2019 डिफेंस सर्विंग तथा रिटायर पर्सन एडवांस में लिकर कार्ड से दो महीने का लिकर एक साथ नहीं खरीद पा रहे थे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पॉलिसी में फिर से बदलाव हो चुका है। नई पॉलिसी के लागू होने के बाद डिफेंस पर्सन लिकर के साथ साथ Grocery भी एक साथ दो महीने की खरीद पाएंगे। CSD canteen new policy. CSD canteen की नई पॉलिसी के अनुसार सर्विंग तथा एक्स सर्विसमैन एक साथ दो महीने का पार्ट कोटा या फुल कोटा ले पाएंगे। चल रहे महीने का कोटा ख़त्म होने पर ही एडवांस कोटा लिया जा सकता है। एडवांस में लिकर का फुल कोटा भी लिया जा सकता है या ज़रूरत के अनुसार कम भी लिया जा सकता है। लिकर के केस में डिफेंस पर्सन को रोल ओवर की सुविधा मिलेगी। उदाहरण के तौर पर यदि आपके CSD card में हर महीने पाँच बोतल इंटाइटल है तो आप अक्टूबर में दस बोतल एक साथ ले सकते हैं, जिसमें अक्टूबर तथा नवंबर का लिकर कोटा आपको मिलेगा। नवंबर के महीने में दिसंबर के कोटे की पाँच बोतल एडवांस में परचेज कर सकते हैं। इसी प्रकार दिसंबर के महीने में जनवरी की इंटाइटलमेंट परचेज कर सकते हैं। इसे ही रोल ओवर कहते हैं। अब बात करते हैं Grocery एडवांस में परचेज करने के बारे में। उदाहरण के लिए यदि आप CSD canteen smart card में प्रत्येक महीने में साढ़े पाँच हज़ार यानी कि पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये की Grocery एंटाइटल है तो आप एक साथ एडवांस में दो महीने की Grocery purchase कर पाएंगे, यानी एक साथ ग्यारह हज़ार रुपये की Grocery खरीद सकते हैं। साथ में प्रोडक्ट की क्वांटिटी की लिमिट भी डबल हो जाएगी। Grocery में रोल ओवर की सुविधा नहीं मिलती है। यदि CSD smart card user सितंबर के महीने में एक साथ सितंबर तथा अक्टूबर के महीने के लिए ग्रोसरी परचेज करता है तो वह अक्टूबर में नवंबर की एडवांस ग्रोसरी परचेज नहीं कर सकता है। ग्रोसरी के केस में महीनों को दो दो के ग्रुप में बनाया गया है। यदि ग्रोसरी एडवांस में परचेज करनी है तो आपको एक साथ दो महीने की ग्रोसरी परचेज करनी होगी। तो ये लेटर है दोस्तों, ये 19 अक्टूबर 2022 का लेटर है। इसकी आप स्क्रीनशॉट लेकर फुल जानकारी ले सकते हैं। इसका दूसरा पेज है, ये पूरा इसमें दिया गया है और ये जो लेटर है इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है headquarter northern command, eastern command और जितने भी आवश्यक जो ऑफिस है उनमें सब में ये लेटर भेज दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये पॉलिसी अभी लागू नहीं हुई है। एक जनवरी 2023 से ये पॉलिसी लागू होगी। एक जनवरी 2023 से सभी डिफेंस पर्सन एडवांस में ग्रोसरी तथा लिकर परचेज कर पाएंगे। CSD डिपार्टमेंट के द्वारा यह एक बहुत ही सराहनीय कदम लिया गया है। इसमें CSD में भीड़ भी कम रहेगी तथा डिफेंस पर्सन को आइटम परचेज करने में समय भी कम लगेगा। जो ex serviceman cantt area CSD canteen से दूर रहते हैं वो अब एक साथ दो महीने की ग्रोसरी खरीद पाएंगे, जिसके कारण उन्हें हर महीने CSD canteen आने की आवश्यकता नहीं होगी। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि इसका ज़्यादा से ज़्यादा डिफेंस पर्सन और एक्स सर्विसमैन जो दूर दराज इलाकों में रहते हैं इस पॉलिसी का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सके। तो दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करें ताकि मैं आपके साथ नई और अच्छी न्यूज़ के साथ में बना रहूं। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।